राजस्थान में आज 44 नए कोरुणा के पॉजिटिव केसे सामने आ चुके हैं पाली से 14, शुरू से 10 और जैपुर से 9 केसे कोटा से 3 और विकानेर से 1 केस फिलहाल सामने आ है तोसा से 1, धौलपुर से भी 1, जोदपुर, चित्तोरगर, बाडा और भीलवाडा और भारी राजियों से क्रमश है, एक-एक व्यक्ति आज कोरुणा का पॉजिटिव पाया गया है राजस्थान में कोरुणा पॉजिटिव के कुल संक्या बढ़कर इसे के साथ 10,128 फिलहाल दर्स है और कोरुणा से अब तक प्रुदेश में 290 मरीजों ने अपना दम भी तोड़ा है लगातार प्रुदेश के उपर भी कोरुणा के जो संकट के बादल है वो घहराते जा रहे हैं प्रुदेश में आज की अगर बात करें तो 45 ने कोरुणा पॉजिटिव केसे आज भी सामने आए पाली से 14, शुरू से 10, जैपुर से 9, बिकानेट, दोसा और धौलपुर से 1-1 पॉजिटिव आज सामने आए जोदपुर्चित तोडगर बारा और भीलवाडा से भी एक कोरुणा पॉजिटिव इसे बीच में बहारी राजों का एक कोरुणा पॉजिटिव मिला है फिल्हाल जो संक्या है पॉजिटिव में 10,128 कुरुणा के संक्रमित मरीजों की 219 लोगों की मौत भी पॉजिटिव पॉजिटिव इसे बीच में लगातार कुल संक्या 10,128 काफी जादा बड़ी संक्या में तादाद में लोग अपने ठीक हो चुके हैं अपने घरों की और जा चुके हैं चमवाली स्टै केसे इसे बीच में आज सामने आए जोदपूर से एक केस आज सामने आया चुतोडगर, बारा और भीलवाडा से भी एक एक केस भारी राजों का भी एक कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति मिला है राजसान में कोरोना पॉजिटिव मरीजों के कुल संक्या 10,000 के आखड़ी को पार कर गई है 219 लोगों की अब तक प्रुदेश भर में मौत भी कोरोना के चलते इसी बीच यहाँ पर प्रुदेश सरकार की और से बैठकों का दौर चारी है किस प्रकार से जोनता को रियाय दी जाए और कोरोना की संक्रुमन्ट से भी बचा जाए इसको लेकर अशुग घैलोट सरकार बेहत गंभी लगातार मौनिचरिंग कर रहे हैं शुरुवाती दिनों से कोरोना के जब इनिशियल स्टेश थी थभी से और इसी खबर परतिक अपडेट के लिए पाली से वन समवारता मनीश राठोर फिलहाल पॉन लाइन पर जोचिक है मनीश आप से जाना चाहूंगे फिलहाल पाली के क्या स्थिति है जैती पता देना चाहूंगा कि दिलह में गुरुवार सुमेश स्थिति की रिकॉर्ट के अनुचार 14 पॉजिटिव नए के सामड़ा हैं अब तक कुल कोरोना का आकड़ा जैती बढ़कर पहुँच गया है जैती जैती जनता को लगाता है परसाशन द्वारा जागरू किया जारा है और उसी नियम के अनुचार उनकी अनलोग के तरह दुकाने पुली है जी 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 तमाम जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया मनीश प्रुदेश भर से यहाँ पर कोरोना की अपडेट हम आपको दे रहे है कोरोना का जो संक्रमन है वो प्रुदेश के 33 जिलो में फिलहाल फैल चुका है रहत की बात इन सभी की बीच में ये है कि कोरोना से जंग जीत कर काफी जादा लोग अपने घरों की और जा चुके है फिलहाल जो आक्टिव केसेस हैं उनकी संख्या काफी कम है चम्वालिस ने कोरोना पोजिटिव केसेस आज भी सामने आए लेकिन रहत की बात ये है कि जो रिकवरी दर है वो भी बड़ी है लगातार यहाँ पर टेस्टिंग की सुविधाए सैंप्लिंग की सुविधाओं में बढ़ोतरी फिलहाल सरकार का एक मोटे तोर पर अनुमाल लगाया जाए तो 19 से 20 हजार टेस्ट प्रति दिन यहां प्रुदेश में हो रहे हैं और इसे आगामे दिनों में 25 हजार के जाने की पूरी कोशिश सरकार के द्वारा जारी और इसी खबर पर अधिक अपडेट के लिए वन सम्वारता योगेंद्र महावर कोटा से फिलहाल मेरे साथ फोल लाइन पर जो चुके हैं योगेंद्र बताईए कोटा के क्या तस्वीर है फिलहाल मैं आपको बता दूँ कि आज 506 कोरोना संक्रमेंट मरीज अपने कोटा से सामने आ चुके हैं हाला कि इसमें राहत की बात ये है कि लगाता कोरोना संक्रमेंट मरीजों की जो संक्या बढ़ रही थी उसमें भी इजाफा हुआ है लेकिन कोरोना संक्रमेंट के मरीज कम निकल रहे हैं आज पी तीन Korean conflict मेरीद सामना आए तहाए इसके पहले कल्होंОटा से दो और सुबह एक to लेकिन जो कोरोना संक्रमेंट निकल रहे थे उनकी संक्या कम हुई है हाला कि इसमें जिला प्रशाथ हैं के लिए अभी यही चुनोती बनी हुई है कि यह जो लगातार जो आंकड़ा है वो पांसों के पार पहुंच चुका है तो कईना कई इसको रोकना बेहर जरूरी है और विग्या नगर और छाउनी इलाका ऐसा है जो अभी भी कोरोना का होट इस्पोर्ट एरिया बना हुआ है जहां से लगाता कोरोना संक्यवित बजी सामने आ रहे हैं और यहां पर लगाता सर्वे किया जा रहा है तो कहीं न कहीं जिला प्रशाथान के लिए चुनोती जरूर साबीत हुई है लेकिन इससे लड़ रहा है पुरा शहर एक जूट है पुरा कोटा शहर एक जूट है वास्ते भी बाग हो जिला प्रशाथानों सभी एक जूट होकर कोरोना से लड़ रहे हैं जिला पर बिल्कुल निश्वित ओपर पहले यह दिखा गया थे कि जनता और जिला प्रशाथान के भी तालमेल नहीं बना हुआ जो एरिया था वहां पर जो जनता की लगाता परेशानी सामने आ रही थी चाहिए वो रिलेटेड हो चाहिए वो दूसरे सामनों से जिलापरशाथन जनता के बीच हमेशा एक सेतु बनाने का काम किया है लगातर पहुचकर इतनी गंभी बीमारी में भी लगातर एवन टीवी की टीम पहुची है और जिलापरशाथन वो समझाया है साथ ही जो शहरवाथी है जो कर्टूगर्स की लागे में थे उनको भी कासी भी इस बीमारी को लेकर काफी गंभीर है और स्वेम ही इसमें प्रोटेक्शन कर रहे हैं जी जी बिलकुल साइखा आपने सभी का इस वक्त ये कर्तव्य है ये ड्यूटी है कि अपने देश की हाँ पर रक्षा करें सोशल डिस्टेंसिंग के तमाम हितायतों का हापालन जा रहे हैं कोटा से सुना अपने कोटा में जो कोरोना की रफ्तार है वो थोड़ी धीली हुई है पिशले दिनों के अगर तुल्ला करें तो काफी जादा रफ्तार कम हुई है और अधिक जानकारी के लिए दोसा सेवन समाराता महिंद्रो मीना फिलहाल फोल लाइन पर महिं जा रहे हैं पिछले दिनों एक दो दिन में कभी एक दिन च्यार आये थे कभी दो दिन आये थे आज एक नया मामला है ऐसे दोसा जिल्ले में एक दिन दूसरे दिन एक और एक मामला आता जा रहा है है जिसमें काफी संक्या में लोग रिकवर हो चुके हैं बागी और का इला कर चुकी है कोरुणा संक्रमित मरीजों की संख्या प्रुदेश में 219 लोगों की मौत भी हुई इन सभी के बीच में रहात की बात ये है कि ठीक होने वाले लोगों की जो दर है वो भी बड़ी है लगातार यहां प्रशासन कारेरत है जनता को सुविधाय प्रुदान करने के लिए जनता को सनरक्षित रखने के लिए और जनता की सेवा के लिए हाँ पर घैलोच सरकार पूरी तरीके से प्रतिबद नजर आ रही है लगातार किस प्रकार से हमारी सिंबशनी के प्रयास के जाए उसके लिए मॉनिटरिंग जारी है और जोदपूर से वन सम्वारता सतेंद्र सिंग राजपुर है तफिलहाल अधिक जानकारी के साथ वो लाइन पर जोड़ चुके है जैसे जोदपूर शेहर के लिए बाते हैं तो यहां भी कोरोना के मरीजे जो लगातार सामने आ रहे हैं अभी करीना करी जिला प्रतासा नहीं हो तो चिकिस्ता भी भाग है जोदपूर के बाते हैं तो जैपूर के बाते हैं तो जैपूर के बात में जोदपूर ही वो जिला था जो होट स्पॉट था फिलहाल अलॉक वन का जो फेस जारी है तो जनेता के बीच में और प्रशासन के बीच में किस प्रकार का तालमेल है क्या दोने एक दूसरे का पूरा सयोग कर रहे हैं इस से लड़ने के लिए बिल्कुल जैसे की अनलोक वन प्रदेश के लागू है शेहर में लगातार जो बाजार है वो खुल चूक है प्रसासन का लगातार उनसे संपर्क है इस प्रकार पूलिस मितर बना जयाटा है इस प्रकार जोदपूर पूलिस मितर बनाने के अनुटी-पैल की जो भी वैपार योगे मौजीज दो गए है उनसे उनका अलग से सामन जिसके बिठा रखा है लगातार जो है उनके संपर्ग में है साई सोसल डिस्टेंशिंग हो चाहे मास हो चाहे सेनरटाइजेशन उसका पूरी तरह से ध्यान रखा जा रहा है और लगातार जो पूरी तरह कि यो पूरी तरह से अलरट में पूरी तरह से राश नजरा रहे है कि दो वो बढ़ती जा रहे है और गलान year अच्छा है और यो लगातार ना प्रतिबद है प्रुदेश रादस्थान कोरुणा से लड़ने के लिए पूरी तरीके से जागरुख है लोगों को कही ना कही अब ये समझ में आने लगया है कि सुरक्षा जो है वो अपनी पहल से ही हाँ पर हुपाएगी और कहा जा सकता है कि इसका परिणाम भी अब अभी देखने को मिल रहा है लापरवा होने के हाँ पर आवशक्ता नहीं है बस थोड़ी सी अपनी जिम्मेदारी को उठाने के आवशक्ता है रादस्तान में कोरोणा पॉजटिव मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी तो हो रही है लेकिन ग्राफ जो है वो बढ़ने के साथ साथ रिकवरी रेट भी फिलहाल बढ़ी है टर्ष बात करें तो जिस तरह से आज पर देश में जो कोरोणा पॉजटिव इस तरह सामने आए हैं तो वहीं आज जो सबह की रिपोर्ट उसना पचीस कोरोणा की पोजटिव पोजटिव केसे बोगत्यों ठीक हो चुके पर्दिश में अब तक 10128 कोरोना पोजिटिव उमरी जो सामने आए हैं तो अब तक जो कोरोना से ठीक होने वाले कि संक्या भी 7384 हो गई है ऐसे में जो लगातार कोरोना पोजिटिव ठीक होते जारे है उसमें डिसाइज करने वाले कि लगातार बढ़ती जारी है और आज जो अजिक रिपोट आई थी उसके आधार पर 25 जो एक्टिव कैसे पर्देश में अभी हो जुद है साथ जिस तरह जिस कोरोना पोजिटिव सामने आ रहे हैं उसमें जो परवासी उनकी संक्या कांफी रेकिया रही है और परदेश में 2924 जो परवासी अब तक परोना सेंटर बरागमन को आशुलेट किया गया है तकि यह संक्रमन आने कहीं नहीं स्वाइश सेके इसी के साथ बात करें तो जेपुर में सबसे अधी कोरोना पोजिटीव तक सामने आए हैं और जेपुर में मरने वालों की जो ग्राफ है वो भी लगाता बरता ने जरा रहा हैं जे 502 गुवड़ को अंखड़ा है वो जेपुर का नजर आ एक रहा है ऐसी के लगाता इस तरह से अधी कर्देशन को नहीं को नैंगा जा सके इसी के लगातार इसे तरह से बुड़ेशन को प्रदेशन को रहां नचरमन को फिलए से लहां जो एकार के रीकारियों कि निदिकार किस तरह से जिन्मा परदेश्वी कोरना सा करनों लो करें जी जी तमाम जानकारिक लिए बहुत शुक्रिया लोकेश